जय माता दी। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको नवरात्रों से संबंधित जानकारी दूंगा। नवरात्रि में इस बार बहुत ही अच्छे योग बन रहे हैं। नौ राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। साथ ही प्रतिदिन माता को भोग लगा करके एक चीज़ आपको जरूर खानी है। इससे माता रानी का आशीर्वाद प्राप्त होगा, आपकी पुत्र धन की मनोकामना अवश्य पूरी होगी, शरीर स्वस्थ रहेगा, हर प्रकार के मनोरथ आपके पूरे होंगे। दोस्तों, नवरात्रों में माता के नौ स्वरूपों की आराधना की जाती है। माता दुर्गा प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करती हैं। जीवन में आ रही सारी समस्याएं, सारे दुख दूर हो जाते हैं। नवरात्रों में प्रतिदिन माता दुर्गा की आराधना करें और साफ सफाई का विशेष रूप से ध्यान रखना है। साथ ही खान पीन का विशेष रूप से ध्यान रखना है। कोई भी तामसिक चीज़ घर के अंदर नहीं खानी है। लहसुन, प्याज, अंडा, मीट, मांस, इन सबको बिल्कुल बंद कर दें। दोस्तों, नवरात्रों में माता के सामने अखंड ज्योत जलाएं, खेतरी बीजें, कलश की स्थापना करें। साथ ही प्रतिदिन एक दीपक अलग से भी माता के सामने आपको जलाना है। एक दीपक अलग से माता के सामने जलाएं, उसमें दो लौंग डाल दें। माता के सामने आपको केले का फल रखना है। माता के सामने सिंगाड़े का फल रखना है। माता के सामने बैठ करके ओम दुम दुर्गाय नमः या ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वासाध के शरण त्रम के गौरी नारायणी नमस्तुते, इस मंत्र का आपको 108 बार प्रतिदिन जाप करना है। अपनी इच्छा बोलनी है और गाय के दूध से और साथ ही केला और सिंगाड़े से माता दुर्गा का भोग लगाएं। माता दुर्गा का भोग लगाने के बाद में यह चीज़ें आपको खानी है प्रतिदिन। साथ ही प्रतिदिन के हिसाब से माता को जो भोग प्रिय हो उस हिसाब से माता को भोग भी लगाना है। वैसे माता को केला विशेष प्रिय है, लेकिन नियमित रूप से अलग अलग माता को भोग लगाए जाते हैं। दीपक जब आप जलाएं तो उसमें दो लौंग आपको जरूर डालनी है। साथ ही एक बतासे में दो लौंग लगा करके और अग्नि जला करके थोड़ी सी माता के सामने उसमें आपको बतासे की आहुति देनी है। इससे आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे। मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, कुंभ और मीन राशि, ये राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होगा। नवरात्रों के लास्ट दिन अष्टमी और नवमी के दिन कंचकों का पूजन किया जाता है। कंचकों को भोजन कराएं, मीठा उनको दें, साथ ही दक्षिणा भी उनको दें और एक एक कपड़ा उनको जरूर दें, चुनरी जरूर ओढ़ाएं और उनका आशीर्वाद जरूर लें, उनके हाथ से फल का प्रसाद जरूर लें। पर देखना कितनी जल्दी आपकी मनोकामना पूरी होगी। बहुत बड़ा योग है, बहुत बड़े नवरात्रे हैं। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। आपकी हर मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी।